हेलो बच्चों, कैसे हो? Myself Deepak Bhola, team physics CL Sikar. बेटा आज अपन माइनर नंबर नाइन इसका सॉल्यूशन करने जा रहे हैं। टॉपिक्स इसमें कौन कौन से देखिए, thermal expansion, heat transfer, elasticity, surface tension and fluid mechanics. ठीक है, चलो करते हैं स्टार्ट। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन में आपसे बोला गया है इस प्रकार से दो वायर हैं, ठीक है, दोनों का क्रॉस सेक्शन एरिया सेम है, ठीक है, इसका हमें रिजल्टेंट यंग मॉडुलस निकालना है, परिणामी यंग मापांक ज्ञात करना है। क्या होगा देखिए, इस बेटा जो बल लगेंगे इस पे लग गया F इस तरह से, यहाँ पे इसमें विपरीत दिशा में खिंचाव बल F1 आएगा, यहाँ पे F2, तो यहाँ पे इस नेट F का मान, ठीक है, जो नेट F है ये क्या बनेगा F1 plus F2, ठीक है। फिर अपन जानते हैं F is equal to होता है Y A delta L upon L, देखिए Y net A net यहाँ पे टू ए है, Y net A delta L upon L, L यहाँ पे दोनों की सेम है, सेम ऐसे ही इसका रख दें F1 का मान Y1 A, क्योंकि एक वायर का तो A है ही सही, ठीक है, डेल्टा L अपॉन L, ठीक है, ऐसे ही सेकंड वायर का रख दें Y2 A delta L upon L, ठीक है। तो यहां से बेटा A delta L upon L तीनों में कट जाएंगे, तो यहां से टू वाई नेट का मान क्या आ गया Y one plus Y two, तो Y net is equal to क्या मिलेगा आपको Y one plus Y two by two, ठीक है। इस तरह से अपन ये फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो चलो देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहा आपकी स्क्रीन पर, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। क्या कह रहा है आपसे इस क्वेश्चन में, आपसे कह रहा है कि सारे वेट मटेरियल सेम है, ठीक है, यहाँ पे इस पे हमने लोड अप्लाई कर रखा है, भार लगा रखा है इस पे, ठीक है, उसकी वजह से इसमें ये ग्राफ बता रखे हैं भार और इलोंगेशन में, मतलब वृद्धि के अंदर। तो आपसे क्या है इन तीनों में सबसे पतला वायर कौन सा है ये बताना है, सबसे थिन वायर। तो देखो अगर बच्चों यहाँ पे जो सबसे पतला वायर होगा उसमें उसकी लंबाई में वृद्धि भी सबसे ज्यादा होगी, ठीक है, फोर्स लगा रहे हैं, लोड अप्लाई कर रखा है, तो उसकी लेंथ में इलोंगेशन भी सबसे हाईएस्ट होगा। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से अगर अपन एक फिक्स लोड की बात करें, एक फिक्स लोड, ठीक है, load is equal to fix कर दिया मैंने, load is equal to fix, तो यहाँ पे फिक्स लोड के लिए अब देखिए मतलब फिक्स भार के लिए ये डी वाली जो लाइन है इसको नीचे लेके आए, इस ए वाली लाइन को नीचे लेके आए, तो ज्यादा इलोंगेशन किसे मिल रहा है, ए वाली लाइन में, मतलब ये ये पॉइंट और इस पॉइंट को तुलना करें आप, देखिए ए वाले लाइन में ज्यादा इलोंगेशन मिल रहा है, इसका मतलब ए वाला तार पतला होगा, ठीक है, क्योंकि पतला तार है आराम से लंबाई में वृद्धि हो जाएगी, ठीक है, तो इसका आंसर क्या जाएगा ये ओ ए, क्लियर, ऐसे अपन देखते हैं। चलो अब देखें क्वेश्चन नंबर थर्ड, देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड ये रहा, क्या कह रहा है आपसे, यहाँ पे एक वायर है, ठीक है, उसको खींचना है वन एम हमें खींचना है, उसकी लंबाई वृद्धि करनी है वन एम एम, तो हमें कितना वर्क करना पड़ रहा है टू जूल, ठीक है। तो ऐसा ही हमें यहाँ पे दूसरा वायर दे रखा है, इसमें हमें डबल रेडियस, उसकी त्रिज्या डबल है एंड उसकी लेंथ हाफ है, उसको भी वन एम खींचना है, कितना वर्क करना पड़ेगा ये निकालना है। तो चलो देखो वर्क is equal to अपन जानते हैं इसे हाफ के एक्स स्क्वायर होता है, W is equal to half K X square, ठीक है। यहाँ जो K है मतलब effective spring constant Y A upon L बोलते हैं, ठीक है, मतलब यंग मॉडुलस के फॉर्म में उसको लिखते हैं वायर के लिए, K is equal to Y A upon L X square. तो यहाँ से देखिए W is proportional to क्या आएगा, एक तो Y, एक तो आएगा A upon L। तो यहाँ से A, A क्या होती है, रेडियस स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है अपॉन L। अब बच्चों आपसे कह रहा है रेडियस इसकी डबल है एंड लेंथ इसकी हाफ है, तो रेडियल तो बच्चों टू टाइम्स इसकी एंड लेंथ यहाँ पे हाफ है, तो इसको ऊपर ले आएंगे कितना बन जाएगा ये फोर इंटू टू मतलब एट टाइम्स। तो यहाँ पे वर्क डन हमें मिलेगा आठ गुना। तो यहाँ पे पहले दो जूल है, टू जूल का एट टाइम्स करोगे कितना जाएगा सोलह, ठीक है, सिक्सटीन जूल ये आ जाएगा रिजल्ट। ओके चलो अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर, आपसे कह रहा है solid sphere falls with terminal velocity v and allowed fall in vacuum. देखो आपसे कह रहा है कि कोई भी ऑब्जेक्ट है इसकी हमें वैक्यूम में देखना है सीमांत वेग क्या होगा, टर्मिनल वेलोसिटी क्या होगी। टर्मिनल वेलोसिटी क्या होती है बच्चों, देखिए जब भी कोई ऑब्जेक्ट नीचे गिर रहा होता है, ठीक है, उस पर अपोजिट डायरेक्शन में जो सराउंडिंग मटेरियल है, जैसे सराउंडिंग एयर है या सराउंडिंग वाटर है, उसके मॉलिक्यूल्स का फ्रिक्शन फोर्स विपरीत दिशा में लग रहा होता है अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है, जिसे हम विस्कस फोर्स बोलते हैं उस फ्रिक्शन फोर्स को, ठीक है। तो उस फोर्स की वजह से जैसे बॉडी नीचे आती आती है उसकी वेलोसिटी इंक्रीज हो रही है, तो अपोजिट डायरेक्शन में फ्रिक्शन फोर्स भी बढ़ता जाता है। एक कंडीशन ऐसी आती है कि जो अपोजिट डायरेक्शन फ्रिक्शन फोर्स है वो उसके वेट mg को बैलेंस कर लेता है, उस टाइम पे इसकी वेलोसिटी क्या होती है, कांस्टेंट, उसे बोलते हैं टर्मिनल वेलोसिटी, सीमांत वेग। लेकिन अगर सराउंडिंग में वैक्यूम है तो इस बॉडी पे अपोजिट डायरेक्शन में कोई फ्रिक्शन फोर्स नहीं लगेगा, नहीं लगेगा तो कंटिन्यूस की वेलोसिटी बढ़ती जाएगी mg की वजह से, इसलिए यहाँ पे सब कोई सीमांत वेग नहीं होगा। क्या टिक करेंगे आंसर फोर, ठीक है। चलो अब देखें क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव में आपसे कह रहा है हमें इस जगह का टेम्परेचर निकालना है, इस जगह का टेम्परेचर। तो बच्चों उसको हम कैसे करते हैं, केसीएल की हेल्प से, केसीएल की सहायता से। मान लो इधर करंट I one है, इधर आई टू है, इधर I three है, I one, I two and I three. तो हम जानते हैं केसीएल के अकॉर्डिंग ये I one, I two, I three क्या बच्चों, I three क्या है, थर्मल करंट, ऊष्मीय धाराएं, ठीक है। तो केसीएल के अनुसार अपन देखते हैं कि यहाँ पे इस जंक्शन पे सिग्मा आई क्या होता है, जीरो। तो यहाँ पे हम सिग्मा आई का मान जीरो करेंगे, नेट करंट जीरो करेंगे। तो देखो इधर से करंट I one आ रही है, एक तरफ से आई टू आ रही है और इधर से I three, तो इन तीनों का हमने एल्जेब्रिक सम जीरो कर दिया, बीजगणित योग जीरो कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे धारा I, I is equal to current की वैल्यू क्या होती है, I is equal to होता है टेम्परेचर डिफरेंस अपॉन रेजिस्टेंस, तापांतर बटा प्रतिरोध। तो इसका लिखें टेम्परेचर डिफरेंस, तो यहाँ से 10 माइनस, इसको सपोज मान लेते हैं एक्स सही है टेम्परेचर इस जगह का, तो यहाँ पे I one क्या होगा, 10 माइनस एक्स, ये तो टेम्परेचर डिफरेंस अपॉन रेजिस्टेंस, ठीक है, रेजिस्टेंस। तो बच्चों यहाँ पे देखो हम जानते हैं रेजिस्टेंस is proportional to क्या होता है, L, resistance is proportional to L होता है। तो हम एक काम करें, नीचे रेजिस्टेंस की जगह एल ले लेते हैं, क्योंकि राइट साइड में तो जीरो करना ही करना है उसको, ठीक है। तो यहाँ से आपको लेंथ ले लेते हैं, टेन सेंटीमीटर लेंथ है, टेन रख दिया अपन ने, ठीक है, प्लस फिर यहाँ पे 20 माइनस एक्स अपॉन, ये 20 माइनस एक्स अपॉन, यहाँ भी लेंथ लग दो 20, ठीक है। फिर यहाँ बच्चों इसमें 30 minus x, 30 minus x upon, क्योंकि इसका तापांतर 30 माइनस एक्स है, अपॉन में 30, लेंथ 30 ना, लेंथ 30 रख दी अपन ने, is equal to 0, ठीक है। तो यहाँ से सॉल्व कर लेंगे, x equal to जाएगा 16.4 डिग्री सेल्सियस, ऐसे अपन सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर। चलो अब आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6। देखिए क्वेश्चन नंबर 6 क्या बच्चों, देखिए यहाँ पे आपसे the upper end of a wire radius 4 mm and length 100 centimetre clamped at other end stretch twisted through angle 30। मतलब एक वायर है, ऊपर वाले एंड को फिक्स कर दिया, नीचे वाले एंगल एंड को पकड़ के, सिरे को पकड़ के घुमा रहे हैं, ट्विस्ट कर रहे हैं इसमें, ठीक है। तो इसमें हमें एंगल ऑफ शेयरिंग निकालना है, अपरूपण कोण निकालना है। तो angle of shearing phi is equal to, phi is equal to क्या होता है बेटा, ये होता है थीटा आर अपॉन एल, ये इसका सूत्र होता है theta R upon L formula. Theta, theta में कितना गिवन है, एंगल ऑफ ट्विस्ट 30 डिग्री गिवन है, ठीक है। आर रेडियस हमें कितनी रखी है इसकी 4 mm, उसको सेंटीमीटर में चेंज कर दें तो 4 इंटू टेन पावर माइनस वन, ठीक है, टेन पावर माइनस वन लिख दिया मैंने, किसमें चेंज कर लिया, सेंटीमीटर में, सेंटीमीटर में चेंज कर रहे हैं तो टेन पावर माइनस वन लिख देंगे इसको, ten power minus one upon length को भी अपन यहाँ पे देखिए लेंथ किधर रखिए 100 सेंटीमीटर, तो उसको 100 लिख दिया, ठीक है। तो यहाँ से इसको मल्टीप्लाई कर लो, तो यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे, ये लेंथ 100, सॉरी 100, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा, फोर थ्री ट्वेल्व, ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड करेंगे तो यहाँ पे 0.12 डिग्री ये आ जाएगा रिजल्ट, 0.12 डिग्री। क्लियर। चलो आगे देखें क्वेश्चन नंबर 7। देखिए क्वेश्चन 7 क्या कह रहा है आपसे, क्या है, एक सिलेंड्रिकल ड्रम है, नीचे अपन ने इसमें होल कर रखा है, ठीक है। तो जो ऊपर पानी धीरे धीरे कम होता जा रहा है इसका, तो उसके लिए टाइम बताया गया है कि पहले 10 लीटर कम होने में टाइम टी वन लग रहा है, अगला 10 लीटर कम होने में टाइम टी टू, और फिर नेक्स्ट 10 लीटर कम होने में टी टी थ्री है। तो उसका टाइम का पूछा है आपसे कि कौन सा टाइम कम होगा या कौन सा टाइम ज्यादा होगा। तो चो देखिए ऊपर स्टार्टिंग पूरा भरा हुआ है, तो नीचे प्रेशर बहुत हाई होगा क्योंकि उसका लिक्विड का वेट बहुत ज्यादा है, तो वेट ज्यादा होने की वजह से प्रेशर हाई होगा, तो लिक्विड जल्दी जल्दी निकलेगा हाई स्पीड से, हाई स्पीड से निकलेगा तो जल्दी 10 लीटर बाहर निकल जाएगा, मतलब टाइम कम लगेगा। फिर जैसे पानी आगे अगले 10 लीटर की बात करेंगे तो अगले लीटर 10 लीटर के लिए प्रेशर काफी कम हो चुका है, अब यहाँ पे टाइम और कम लगेगा। फिर अगले 10 लीटर में क्योंकि और ज्यादा कम हो जाएगा प्रेशर, हाइट कम रह जाएगी, तो इसलिए और ज्यादा टाइम लगेगा। तो क्या मतलब है कि टी थ्री टाइम सबसे ज्यादा होगा, ठीक है। तो टी थ्री टाइम सबसे ज्यादा होगा, कौन सा आंसर आ जाएगा, थर्ड, ठीक है। T one less than T two less than T three, okay. चलो आगे देखते हैं इसके अंदर क्वेश्चन नंबर 8।
ये रहा क्वेश्चन नंबर 8। आपसे कह रहा है pressure at half depth of lake is equal to the 2/3 pressure at bottom. मतलब बच्चों देखो इस तरह से यहाँ पे ये कोई लेक है, ये इसकी हाफ डेप्थ एच बाई टू है, ठीक है, ये फुल डेप्थ एच है यहाँ पे, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पे इसमें दो पॉइंट है, देखो यहाँ पे इस जगह मान लो एक पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है। आपसे कह रहा है कि प्रेशर एट ए, ठीक है, half depth of B, pressure at A is equal to 2/3 of pressure at B, इसके बारे में बोला गया आपसे। मतलब यहाँ पे जो प्रेशर है इसकी तुलना में 2/3 है, ठीक है। तो यहाँ से हमें इसकी डेप्थ बतानी है क्या होगी, तो प्रेशर इज इक्वल टू क्या होता है, P naught plus H rho g, तो P naught plus H by two rho W into g, ये लिख दिया अपन ने प्रेशर की वैल्यू ए पर। फिर बी पर अपन देखें तो यहाँ पे लिखें बी पर pressure P naught plus H rho W into g, क्योंकि इसकी डेप्थ एच है तो ये लगा देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे इसको सॉल्व कर लें प्रेशर को रखते हुए, तो यहाँ से एच इज इक्वल टू मिल जाएगा आपको 20 मीटर, ठीक है, 20 मीटर, ठीक है। पानी की डेंसिटी अपन को पता ही है 1000 होती है, तो रो डब्ल्यू का मान 1000 रख देंगे, पी नॉट का मान टेन पावर फाइव रख देंगे, तो सॉल्व करने पे यह आ जाएगा 20। क्लियर। क्वेश्चन नंबर 9, देखिए क्वेश्चन नंबर 9 इसमें क्या आपसे कह रहा है कि देखिए यहाँ पे आपसे कह रहा है कि यहाँ से कोई एयर बबल है, ठीक है, ऊपर जाने पर इसकी वॉल्यूम 3 टाइम्स हो गई है, मतलब यहाँ पे वी है, यहाँ पे वैल्यू थ्री वी हो गई है वॉल्यूम ऊपर जाने पर, ठीक है, ऊपर जाने पर इसका वॉल्यूम थ्री वी हो गया, ऐसा आपसे बताया गया है, क्लियर। और फिर यहाँ पे हमसे पूछा डेप्थ ऑफ लेक क्या होगी, ये बतानी है हमें, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे हम जानते हैं जब भी कोई बबल इससे ऊपर मूव कर रहा होता है, ठीक है, तो ऊपर मूव करने पे इसके लिए अपन क्या लगाते हैं, यहाँ पे P one V one is equal to P two V two, ठीक है, यहाँ अप्लाई करते हैं P one V one is equal to P two V two का यूज करते हैं, P one V one is equal to P two V two, okay. अब बच्चों पी वन मतलब यहाँ पे जो प्रेशर है कितना है pressure, P naught plus H rho g, H rho W into g, ठीक है, एंड पी टू, इस हाइट पे आगे प्रेशर केवल क्या बचेगा, पी नॉट, क्योंकि डेप्थ तो कुछ है ही नहीं इस पॉइंट की, तो अपर पॉइंट है, ठीक है, पी नॉट। एंड यहाँ पे अच्छा यहाँ पे we one तो रखा ही नहीं अपन ने, ये we one, तो यहाँ पे we one रख दें, we one कितना है, वी है, we one we. अब यहाँ पे पी टू रख देंगे पी नॉट, एंड यहाँ पे वॉल्यूम कितना है, थ्री we, volume three we रख दिया अपन ने। अब यहाँ पे इसमें देखिए हमसे पी नॉट के बारे में कह रहा है कि जो एटमॉस्फेयर प्रेशर है, assuming atmosphere pressure to be 75 centimetre of Hg, ठीक है, जो एटमॉस्फेयर प्रेशर है 75, 75, चलो उसको रखते हैं बाद में, पहले यहाँ पे अपन देखते हैं ये जो एच रो, देखो वी से we cut गया बेटा, यहाँ पे थ्री पी नॉट आएगा, तो H rho W G is equal to क्या बना, two P naught, three P naught minus P naught, two P naught. अब यहाँ पे रखते हैं देखिए वैल्यू, आपसे कह रहा है कि जो एटमॉस्फेयर प्रेशर है ये 75 सेंटीमीटर ऑफ मरकरी के इक्वल है, 75 सेंटीमीटर ऑफ एचजी, ठीक है।
तो जब भी हमें बच्चों प्रेशर किसी लिक्विड की हाइट की फॉर्म में गिवन होता है तो यहाँ से हम प्रेशर लिखते हैं H rho g, height rho into gravity, ठीक है। यहाँ बच्चों इसमें यहाँ देखें एच, अब वाटर के बारे में बोला गया आपसे कि वाटर की डेंसिटी जो है ये मरकरी की कितनी है, one upon tenth, means one upon tenth of mercury, one upon tenth of mercury बोला गया है, ठीक है, one upon tenth of mercury yellow. बस अब यहाँ से आराम से एच, ये, ये जी कटी, रो जी कट जाएगा, जी कट जाएगा यहाँ से, ठीक है। तो ये 150 उसको 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो एच is equal to हो जाएगा 1500 सेंटीमीटर। ये सेंटीमीटर की थी अपने लेंथ, तो क्या गया आंसर 15 मीटर। तो हम थर्ड को टिक करेंगे आंसर को, क्लियर। चलो अब देखें क्वेश्चन नंबर 10। देखिए क्वेश्चन नंबर 10 आपसे क्या कह रहा है, यहाँ पे हमें इस एच का मान निकालना है, एच की वैल्यू। यहाँ पे ग्लिसरीन है या मरकरी और यहाँ पे ऑयल है, इस तरह बैलेंस कंडीशन में एच निकालना है। तो बेटा यहाँ पे पास्कल लॉ की हेल्प लेंगे। पास्कल लॉ की हम हेल्प से अपन जानते हैं कि किसी भी हॉरिजॉन्टल लेवल पे, ठीक है, प्रेशर सेम होता है। तो यहाँ पे इस जगह ये दो पॉइंट ले लिए अपने, एक ए और एक बी। तो ए एंड बी ये इन दोनों जगह प्रेशर क्या होना चाहिए, सेम। तो यहाँ पे देखो ये 10 है टोटल, ये एच है, तो ये कितनी बचेगी, 10 माइनस एच, ये 10 माइनस एच आएगी वैल्यू। अब यहाँ पे प्रेशर हम इक्वल कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, P A is equal to P B. A and B पे प्रेशर हम इक्वल कर रहे हैं, तो यहाँ पे ए के ऊपर लिक्विड की हाइट कितनी है, 10 सेंटीमीटर, ग्लिसरीन है तो रो जी एच अप्लाई कर रहे हैं, मतलब रो कौन सा है, ग्लिसरीन, जी इंटू एच कितना है, 10, ठीक है, ये रख दिया। अब देखिए बी के ऊपर दो लिक्विड है, एक तो ऑयल और एक मरकरी। तो पहले रो ऑयल, इसके लिए ग्रेविटी है, ग्रेविटी एच और इसकी हाइट एच है, ये लो। फिर बी के ऊपर वाला जो लिक्विड है इसकी हाइट कितनी है, 10 माइनस एच एंड मरकरी है, रो मरकरी, ठीक है, and gravity G and height is 10 minus H, 10 minus H, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पे जी कैंसिल कर दो, सबकी डेंसिटी आपको दे रखी है, ग्लिसरीन की, ऑयल की, मरकरी की, सबकी डेंसिटी गिवन है। अब यहाँ पे रख के निकाल लेंगे तो एच is equal to आ जाएगा 9.6, ये आ जाएगा result H is equal to 9.6, ठीक है। तो ऐसे अपन सॉल्व कर सकते हैं इस क्वेश्चन को। चलो अब आगे देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11। देखिए क्वेश्चन 11 कह रहा है liquid of density rho given है comes out with velocity v from horizontal tube, area of cross section A, relative force हमें फाइंड करना है। तो चलो देखो जैसे ही पाइप से लिक्विड बाहर निकलेगा तो पाइप पे अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, रिएक्शन फोर्स, उसकी वैल्यू जो होती है F is equal to, F is equal to rho A V square होती है, ठीक है। रो यहाँ पे डेंसिटी ऑफ लिक्विड है, ठीक है। तो यहाँ से आप देखिए एफ इज प्रोपोर्शनल टू क्या आ रहा है, वी स्क्वायर। तो यहाँ से इसका आंसर आएगा second, F proportional to V square, okay. चलो अब देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 12। देखिए 12 के अगर आपसे two solids A and B water में फ्लोटिंग कंडीशन में गिवन है आपको, तैर रहे हैं। It is observe that A floats with half of its volume and B float two third of its volume immerse. तो चलो देखो जब भी कोई बॉडी फ्लोट कर रही होती है तो उसके लिए अपन देखते हैं वी इन अपॉन we, मतलब डिप्ड वॉल्यूम।
ये होता है rho object upon rho liquid, ठीक है, या वाटर में डिप कर रहा है वाटर बोल लिया अपन ने, ठीक है। तो यहाँ पे इसमें डिप्ड वॉल्यूम ए वाले के लिए आपसे क्या बोला गया, कितना है टू थर्ड, ठीक है। तो पहले आपसे कहा it is observe that A floats with half, A के लिए हमें हाफ गिवन है, तो ए ए के लिए बच्चों हमें हाफ टाइम्स गिवन है, ठीक है। तो density of object A upon rho water. B वाले के लिए बोला कि टू थर्ड वॉल्यूम इसका इमर्ज है, टू थर्ड, तो यहाँ पे V in upon V two third दे रखा है, तो rho B upon rho W. अब हमें इनकी डेंसिटी कंपेयर करनी है, means rho A upon rho B निकालना है, तो दोनों को डिवाइड कर देंगे, तो डिवाइड करने पे rho A upon rho B क्या आएगा बेटो, rho A upon rho B ये आएगा थ्री बाई फोर, डिवाइड किया तो थ्री ऊपर चलेगा थ्री बाई फोर, तो आंसर आएगा थर्ड थ्री बाई फोर। ऐसे अपन सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। कुछ नहीं कहा जाए तो बच्चों डेंसिटी कैसे रेशियो जो निकालना है हमें, पहले फर्स्ट वाले का अपॉन सेकंड वाले का लिखते हैं, ठीक है, मतलब rho A upon rho B निकालेंगे, कंपेयर करने को बोला है rho A upon rho B निकालेंगे, ये चीज आप ध्यान रखें, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर थर्टीन, थर्टीन अपन देखें, log of wood mass 120 kg floats in water, मतलब एक लकड़ी का टुकड़ा है फ्लोटिंग कर रहा है वाटर पे, ठीक है, इस तरह से। और फिर आपसे कह रहा है कि इस पे हमने कोई मास एम रख दिया है, इस तरह रखा है कि जस्ट ये पूरा डूबा हुआ है, तैर रहा है इस तरह से। ये जो ऑब्जेक्ट है 120 किलोग्राम का ऑब्जेक्ट है, लकड़ी का ऑब्जेक्ट, इसके ऊपर हमने यहाँ पे एम रख दिया है मास, ठीक है। और जो पूरा सिस्टम फ्लोटिंग कंडीशन में, तो बच्चों फ्लोटिंग कंडीशन अपन जानते हैं total weight is equal to क्या होता है, बायोन्सी फोर्स, ठीक है। F net W net, W net is equal to करना है बायोन्सी फोर्स, हमें अप्लाई करना है बायोन्सी फोर्स, ठीक है, मतलब we rho ji, buoyancy force में वी रो जी। तो देखिए डब्ल्यू नेट कितना है 120 प्लस एम इंटू जी, ये नेट वेट हो गया इसका। अब बायोन्सी फोर्स क्या होता है बच्चों, V rho g, V in rho g, ठीक है, V in rho g, dipped volume into rho into g. तो बच्चों पूरा डिप्ड वॉल्यूम पूरा ये 120 वाला किलोग्राम तो पूरा डूबा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से ये डेंसिटी किसकी है, वाटर की, ठीक है। अब बच्चों यहाँ से जी से जी काट दो, अब यहाँ पे 120 प्लस एम, अब यहाँ से वी इन, ये किसका वॉल्यूम है, इस वुडन ब्लॉक का वॉल्यूम है, ठीक है। वॉल्यूम is equal to होता है मास अपॉन डेंसिटी, ठीक है, मास अपॉन डेंसिटी कर देंगे, इसका मास कितना है 120, ठीक है, किलोग्राम, और इसकी डेंसिटी हमें कितनी गिवन है 600, डेंसिटी हमें यहाँ पे 600 गिवन है, volume is equal to mass upon density. और एंड बच्चों यहाँ पे वाटर का जो वो डेंसिटी होती है कितनी होती है 1000, वाटर डेंसिटी 1000, बस ये रख दिए अपन ने। तो यहाँ से आप इसको सॉल्व करेंगे टू जीरो से, खैर टू जीरो कैंसिल, कितना हो गया ये सिक्स से ये टू टाइम्स कट जाएगा तो 200, तो यहाँ पे m is equal to कितना आ गया 80, m is equal to 80 आ जाएगा। तो यहाँ पे फर्स्ट आंसर अपन टिक कर सकते हैं, क्लियर। चलो अब देखें आगे क्वेश्चन नंबर 14, देखिए क्वेश्चन 14 क्या कह रहा है आपसे, ठीक है, यह भी फ्लोटिंग वाला क्वेश्चन है, ठीक है, आपसे मतलब कोई ऑब्जेक्ट तैर रहा है उसकी बात कर रहा है।
Sphere inside in water that is float with, ठीक है, flows with one third of its outside water. मतलब अब यहाँ पे हमें आउटसाइड की इंफॉर्मेशन दे रखी है। अभी अपन देखा था बेटा वी इन अपॉन वी जो होता है, वी इन अपॉन वी क्या होता है, density of object upon density of liquid, ठीक है, डेंसिटी ऑफ लिक्विड। अब बच्चों पहले आपसे कह रहा है कि यहाँ पे जो इनसाइड ये आउटसाइड वॉल्यूम है वन थर्ड है, तो इनसाइड वॉल्यूम कितना हो जाएगा, टू थर्ड, तो इनसाइड वॉल्यूम टू थर्ड है, ठीक है, रो ऑब्जेक्ट किसमें, वाटर में, यहाँ पे डेंसिटी ऑफ वाटर की बात कर रहा है, डेंसिटी ऑफ वाटर, ठीक है। अगली कंडीशन आपसे कह रहा है कि when inserted in unknown liquid then three fourth outside में है, अननोन लिक्विड केस में थ्री फोर्थ है, तो बेटा यहाँ पे इसमें थ्री फोर्थ आउटसाइड में, तो इनसाइड में कितना जाएगा, वन फोर्थ, इनसाइड में कितना आएगा बेटा, वन फोर्थ, वन फोर्थ, ठीक है। फिर density of object upon density of unknown liquid rho, ठीक है। अब हमें कह रहा है कि डेंसिटी ऑफ अननोन लिक्विड बतानी क्या है, ठीक है। वाटर की डेंसिटी आपको बताइए, वाटर डेंसिटी क्या होता है बच्चों, ये वन होती है, वन ग्राम पर सीसी, ये पता ही है आपको। अब यहाँ पे दोनों को डिवाइड करेंगे, रो ऑब्जेक्ट से रो ऑब्जेक्ट कट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से देखो दोनों को डिवाइड करते हैं तो eight by three, eight by three is equal to, divide कर रहा हूँ, एट बाई थ्री हो गया, ये फोर पर चल जाएगा। यहाँ डिवाइड करेंगे तो रो अपॉन वन हो जाएगा, तो यहाँ से निकालेंगे रो इज इक्वल टू कितना हो गया, एट बाई थ्री, तो एट बाई थ्री कौन सा, ये रहा थर्ड आंसर, ठीक है। तो ऐसे अपन सॉल्व कर सकते हैं। चलो अब देखते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, two water pipes of diameter two centimetre and four centimetres are connected with the main supply line, velocity of water in pipe two centimetre diameter is. तो बच्चों जब भी टू पाइप्स आपस में कनेक्टेड हैं, ठीक है, तो एक वाटर, एक पाइप से वाटर फिर आगे दूसरे वाटर पाइप में एंटर कर रहा है, तो उसके लिए अपन अप्लाई करते हैं लॉ ऑफ कंटिन्यूटी, सांतत्य की समीकरण लगाते हैं, means A one V one is equal to A two V two, law of continuity, ठीक है। मिस यहाँ पे वेलोसिटी इज प्रोपोर्शनल टू क्या होगा, वन अपॉन ए, और ए इज प्रोपोर्शनल टू क्या होता है, डायमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ए प्रोपोर्शनल टू त्रिज्या स्क्वायर होता है, कहते हैं व्यास स्क्वायर होता है, डायमीटर स्क्वायर। तो यहाँ से इसमें जो टू सेंटीमीटर मतलब जो छोटा वाला पाइप है, जितना छोटा पाइप है वेलोसिटी उतनी ज्यादा होगी, ठीक है। तो इसे टू सेंटीमीटर डायमीटर है, इसका डायमीटर इसके रेस्पेक्ट में कितना है, हाफ है, तो वेलोसिटी फोर टाइम्स जाएगी, डायमीटर हाफ है तो वेलोसिटी फोर टाइम्स, हम बोलेंगे four times that in tube other pipe, clear, क्योंकि inversely proportional to D square आ रहा है, ओके। चलो अब आगे देखें नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन। क्वेश्चन सिक्सटीन में आपसे कह रहा है कि इसमें कौन सा इंफॉर्मेशन करेक्ट है बतानी है आपको। तो चलो देखो यहाँ से ए एंड सी का क्रॉस सेक्शन सेम है, क्रॉस सेक्शन सेम है तो इस जगह दोनों पे प्रेशर भी सेम होगा, तो प्रेशर सेम होगा तो यहाँ पे जितनी हाइट इसमें है उतनी हाइट बेटा इसके अंदर भी आएगी हाइट, दोनों की हाइट सेम होगी।
ठीक है, तो मतलब है कि किसमें सेम होगी, जबकि बी वाले में यहाँ पे क्रॉस सेक्शन कम है तो प्रेशर भी यहाँ पे डिफरेंट होगा, ठीक है। तो यहाँ दोनों तो सेम है प्रेशर, यहाँ डिफरेंट है, यहाँ डिफरेंट होने से इसकी हाइट डिफरेंट आएगी, तो हाइट किसमें सेम आ रही है लिक्विड की, ए एंड सी में, तो ए एंड सी में हाइट सेम आएगी, तो क्या जाएगा आंसर ये, नलियों ए व सी में द्रव स्तंभ की ऊंचाई समान होगी। क्लियर। चलो अब देखिए क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 में आपसे कह रहा है कि यहाँ पे एक एरोप्लेन है, इसके विंग्स आपको बता रखी है, उनकी लंबाई चौड़ाई दे रखी है, तो हमें दाबांतर निकालना है, प्रेशर डिफरेंस। तो जो एरोप्लेन में सर के प्रेशर डिफरेंस निकालते हैं, delta P is equal to half rho delta V means V two minus V one square से निकाला जाता है, V two square minus V one square से, मतलब वेलोसिटी स्क्वायर का डिफरेंस हमें निकालना है। तो वेलोसिटी हमें दे रखी है, तो यहाँ पे चलो पहली वाले वेलोसिटी ग्रेटर है तो कोई दिक्कत नहीं, इसको we one ले लो, इसको we to, क्योंकि हमें यहाँ पे ये डेल्टा पी ग्रेटर मतलब पॉजिटिव आएगा, ठीक है। तो मतलब ग्रेटर वेलोसिटी में से लेसर वेलोसिटी माइनस करनी है, तो उनको यहाँ पे रख के सॉल्व कर लो। डेंसिटी ऑफ एयर दे ही रखी है आपको, ठीक है, we one and we to की वैल्यू दे रखी है, यहाँ रख के निकाल लेंगे तो प्रेशर डिफरेंस हमें मिल जाएगा 40950, ठीक है, 4095.0 पास्कल, ये आपको रिजल्ट मिलेगा इसका। ओके, चलो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18। 18 में there is a hole in bottom of tank having water, is total pressure of bottom is 3 ATM, ठीक है, बॉटम पे टोटल प्रेशर 3 एटीएम है, मतलब इस तरह से, ठीक है, यहाँ पे इस जगह, यहाँ पे इसमें लिक्विड फील्ड है, इसमें बेटा यहाँ पे अं-, अंदर इस जगह प्रेशर में कितना रखा है 3 एटीएम, तो मतलब 3 पी नॉट, और यहाँ पे जो आउटसाइड में प्रेशर होता है ये कितना बच्चों, ये तो एयर के डायरेक्ट कांटेक्ट में कितना है पी नॉट. अब यहाँ से जो वेलोसिटी हमें मिलेगी v, ठीक है, तो हम कैसे निकालते हैं, delta P is equal to, delta P is equal to half rho V square की हेल्प लेते हैं, हाफ रो वी स्क्वायर, तो डेल्टा पी कितना हो गया टू पी नॉट, ये हो जाएगा टू पी नॉट, कि three P naught minus P naught कर दो, two P naught is equal to half rho V square, ठीक है। वाटर है, वाटर की डेंसिटी यहाँ पे अपन को पता ही है, वाटर डेंसिटी क्या होती है, वन टेन पावर थ्री होती है, तो यहाँ रख के निकाल लेंगे, वेलोसिटी ये मिल जाएगी root of four hundred metre per second, ठीक है, ऐसे अपन सॉल्व कर सकते हैं। चलो क्वेश्चन नंबर 18 क्या है, क्वेश्चन नंबर 18 देखिए, टू आइडेंटिकल रॉड्स दे रखी है इस तरह से, एक ये और एक ये, ठीक है। आपसे कह रहा है कि इसमें इनको हमने वेल्ड कर रखा है, इससे 20 कैलोरी हीट फ्लो होने में कितने मिनट लगते हैं, 4 मिनट, तो इससे कितना टाइम लगेगा ये हमें निकालना है। तो चलो देखो यहाँ पे इनका रेजिस्टेंस अगर अपन आर आर ले लें, सबका रेजिस्टेंस आर, सारी सेम रोड है, ठीक है, तो बेटा इसका जो नेट रेजिस्टेंस है ये कितना जाएगा, आर वन की वैल्यू टू आर, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा R two is equal to R by two, R by two, ठीक है। अब यहाँ पे जो उसमें हम जानते हैं heat flow, rate of heat flow होती है D Q upon D T, क्या होती है बेटा? Heat dQ upon dt, ये होता है delta T upon R, temperature difference upon resistance. तो यहाँ से देखिए सेम हीट फ्लो करने की बात कर रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे dQ भी सेम है, ठीक है, और यहाँ पे टेम्परेचर डिफरेंस भी वही 100 डिग्री सेल्सियस यहाँ भी, 100 डिग्री सेल्सियस यहाँ भी है, ये भी सेम है। तो टाइम dt proportional to क्या आएगा बेटा, आर। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं इस केस में जो रेजिस्टेंस है इसकी तुलना में कितना है, 1/4, क्योंकि यहाँ पे 2R आ रहा है, यहाँ पे आर बाई टू, तो यहाँ पे रेजिस्टेंस 1/4 है तो टाइम टेकन भी 1/4 होगा। तो यहाँ पे कितना लग रहा है, 4 मिनट, तो इसमें कितने लगेंगे, ओनली 1 मिनट, ठीक है, तो 1 मिनट ये इसका आंसर आ जाएगा क्वेश्चन नंबर 19 का। क्लियर। चलो अब देखें आगे next question, question number 20। Question 20 में आपसे कह रहा है water flowing continuously from a tap having internal diameter 8 into ten power three metre, ठीक है, and the water velocity at leaves tap 0.4 meter per second, the diameter of water stream at distance this below the tap close to is, ठीक है, ये हमें सॉल्व करना है। तो देखिए, तो देखिए बच्चों इसमें क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन क्या दे रखी है आपको, देखिए इस तरह से अपन डायग्राम समझें, ये आपसे कह रहा है कि इसमें टैप है, मतलब नल है कोई, ठीक है, यहाँ से वाटर जो बाहर निकल रहा है, अब नीचे आने पर इसकी वेलोसिटी इंक्रीज होगी वाटर की, तो यहाँ से वेलोसिटी इंक्रीज होने से नीचे की रेडियस कम होती जाएगी वाटर की, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ पे तो रेडियस ये है, यहाँ पे रेडियस ये हो गई है, क्लियर। यहाँ बच्चों इसमें ये रेडियस, यहाँ पे रेडियस कम हो गई, यही मान लो चलो डायमीटर की बात करें, यहाँ पे इसका जो व्यास है डायमीटर डी वन है, यहाँ पे डायमीटर डी टू है, यहाँ पे अंदर जो यहाँ से वेलोसिटी इमिट हुई है, ये वेलोसिटी we one, ये वेलोसिटी यहाँ पे we to है वाटर की वेलोसिटी, क्यों नीचे आ रहा है वाटर तो उसकी वेलोसिटी क्या होगी, इंक्रीज होगी, सही, ठीक है। क्यों होगी इंक्रीज, क्योंकि हम जो equation, third equation of motion लगाएं, गति की समीकरण, तो v2 is equal to कैसे निकाल लेंगे, v square is equal to U square plus two A S की हेल्प से, तो v2 is equal to root of क्या हो जाएगा, v one square plus two G H, क्योंकि यहाँ बेटा हमें एच दे रखा ही है, ये डिस्टेंस हमें गिवन है एच, कितनी दे रखी है एच, नीचे कितनी दे रखी है distance two into ten power minus one, H is equal to given है two into ten power minus one metre ही दे रखा है आपको। We one की वैल्यू हमें दे रखी है, कितनी दे रखी है we one की वैल्यू, ये आपको दे रखी है we one, ठीक है, डी वन ये भी आपको गिवन है, डी वन भी गिवन है आपको, ठीक है, we one given है, डी वन गिवन है, क्या निकालना है, we to पहले से निकाल लेंगे इस तरीके से, क्या निकाल लेंगे we to, यहां से we to आ जाएगा, फिर यहाँ पे हमें डी टू निकालना है। तो देखो लॉ ऑफ कंटिन्यूटी से हम जानते हैं A one V one is equal to क्या होता है बेटा, ए टू we to. हम जानते हैं एरिया प्रोपोर्शनल टू क्या होता है, डायमीटर स्क्वायर, ठीक है, व्यास स्क्वायर, तो उसको लिख देंगे डी वन स्क्वायर और इसको लिख देंगे डी टू स्क्वायर, ठीक है। बस अब कुछ नहीं करना, यहाँ पे रख दो वैल्यू, डी वन हमें दे रखा है, we one हमें दे रखा है, we to यहां से निकाल लेंगे, ठीक है। फिर हम यहाँ पे सॉल्व करके क्या निकाल लेंगे, डी टू, तो डी टू यहाँ पे निकालने पे ये बन जाता है three point six into ten power minus three metre, clear, यह जाएगा रिजल्ट। चलो अगला क्वेश्चन देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा।
आपसे if temperature of liquid increase then its surface tension, तो टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो सरफेस टेंशन क्या होता है बेटा, डिक्रीज होता है। टेम्परेचर इंक्रीज करने पे सरफेस टेंशन की वैल्यू डिक्रीज होती है। ओके, क्वेश्चन नंबर 22, 22 में कह रहा है ball pen and fountain pen depends on. Ball pen तो बच्चों ग्रेविटी बेस्ड है, क्योंकि यहाँ पे mg की वजह से यहाँ पे जो इंक है वो नीचे आएगी, है जो हम बॉल पेन की बात कर रहे हैं। बट फाउंटेन पेन अपन जानते हैं आगे से बच्चों एक कट लगा होता है, फाउंटेन पेन की जो निब होती है उसमें कट होता है, तो उस कट में यहाँ पे लिक्विड है कैपिलरी एक्शन के थ्रू आगे राइज करता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे ये किससे बेस्ड होता है, सरफेस टेंशन बेस्ड, कौन, फाउंटेन पेन। क्लियर। चलो अब आगे देखें नेक्स्ट 23, 23 में आपसे point force necessary to pull a circular plate. मतलब बेटा इस तरह से कोई सर्कुलर प्लेट है, ये डिस्क है, सर्कुलर डिस्क, इसकी रेडियस मान लो आर है, तो इसको वाटर सरफेस से उठाना है, तो उठाएँगे तो वाटर साथ में थोड़ा चिपक के आएगा साथ में इस तरह से, तो हम इसको ऊपर उठाना है, एफ फोर्स लगा रहे हैं, तो इस एफ की वैल्यू क्या होती है, टी इंटू एल के इक्वल। टी यहाँ पे सरफेस टेंशन है, एल बच्चों यहाँ पे ये बाउंड्री लेंथ होती है, तो यहाँ पे बाउंड्री लेंथ कितनी है इसकी, two into T into two pi R हो जाएगी लेंथ, टू पाई आर। तो यहाँ से इसको सॉल्व कर लें तो इसका बन जाता है आंसर 750 पाई के इक्वल, क्योंकि रेडियस आपको दे रखी है, टी रख देना, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 24, 24 आपसे कह रहा है work done is W to make bubble of volume V, then work done to make bubble of volume 3V निकालना है हमें। तो जो वर्क डन ये निकालते हैं T into delta A से, ए मतलब area, means W is proportional to the surface area. अब जो सरफेस एरिया को अपन वॉल्यूम की फॉर्म में क्या लिखते हैं, 2 पावर 3, क्योंकि area proportional to radius square होता है, volume proportional to radius cube होता है, इसलिए ए को अगर v की टर्म्स में लिखना हो आपको तो हम क्या लिखेंगे, v power two by three. अब जो वॉल्यूम हमने कितना कर दिया है, कितना कर दिया है, 3 टाइम्स, तो वॉल्यूम 3 टाइम्स कर दिया है, तो पावर टू बाई थ्री, तो यहाँ पे स्क्वायर यहाँ अप्लाई कर दो तो कितना बन जाएगा ये 9, और पावर कितनी हो गई वन बाई थ्री, ठीक है। तो 9 पावर वन बाई थ्री टाइम्स, तो कौन सा आंसर आ गया, ये आ जाएगा, ये 9 power one by three times of W। तो 24 का आंसर क्या है बच्चों, थर्ड, ठीक है, ये अपन कह सकते हैं, ठीक है। देखिए चलो अब अगला क्वेश्चन अपन देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन 25 क्या कह रहा है बच्चों, question 25, if I is moment of inertia of solid body having coefficient alpha linear expansion then the change in I corresponding to small change in temperature, ठीक है। तो चलो देखो यहाँ पे हम जानते हैं I proportional to क्या होता है, आर स्क्वायर, ठीक है, because I is equal to M R square की फॉर्म में सोचते हैं, ठीक है। एक सॉलिड बॉडी है तो I is proportional to क्या होगा बेटा, आर स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे डेल्टा I upon I निकालें, डेल्टा I upon I, तो twice of delta R upon R हो जाएगा, ठीक है, twice of delta R upon R. अब यहाँ पे डेल्टा आर अपॉन आर क्या होता है, अल्फा डेल्टा टी के इक्वल।
अल्फा डेल्टा टी इक्वल होता है, ये रख दिया अपन ने, ठीक है। अब यहाँ पे डेल्टा आई निकालेंगे तो delta I equal to I को उधर ले आओ तो two alpha I delta T हो जाएगा। तो कौन सा आंसर आ गया, टी यहाँ इसने कैपिटल ले रखा है, कोई दिक्कत नहीं है, तो आ जाएगा answer third, two alpha I delta T, ये बनेगा इसका रिजल्ट, ठीक है। चलो अब आगे देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26। क्या कह रहा है 26 में आपसे a large spherical drop of water of radius R is broken into eight identical drops. एक बड़ी रेडियस ड्रॉप है, ठीक है, उसको अपन मैनी ड्रॉप्स में कन्वर्ट करते हैं, तो उस केस में जो रेडियस होती है, ठीक है, बिग ड्रॉप की रेडियस एंड स्मॉल ड्रॉप की रेडियस में रिलेशन क्या होता है, R is equal to N power one third R, ठीक है। एट ड्रॉप्स की बात कर रहे हैं तो यहाँ से क्या हो जाएगा वैल्यू टू आर के इक्वल, तो कैपिटल आर इक्वल टू क्या आ रहा है टू आर. अब यहाँ पे निकालना है work done, work done equal to आप जानते हैं टी इंटू डेल्टा ए होता है, ठीक है। तो डेल्टा ए मतलब टोटल सरफेस एरिया का डिफरेंस, ठीक है, मतलब final area minus initial area, तो final surface area minus initial surface area. तो जो फाइनल में आपको क्या मिल रही है, एट स्मॉल ड्रॉप्स मिल रही है, तो टोटल एरिया क्या होगा, eight into four pi R square, मतलब एट इंटू वन ड्रॉप का एरिया, मतलब ये टोटल फाइनल एरिया हो गया, माइनस इनिशियल में तो एक ही ड्रॉप थी, बिग ड्रॉप, तो four pi capital R square, ठीक है, ये लिख दिया अपन ने। अब यहाँ पे इसमें देखो, यहाँ पे तो बेटा ये, ये जो फोर आर स्क्वायर आपको दिख रहा है, हम जानते हैं आर इक्वल टू कितना है, टू आर स्क्वायर. तो यहाँ पे अगर मैं इसका स्क्वायर कर दूं तो आर स्क्वायर इक्वल टू क्या आ जाएगा, फोर आर स्क्वायर. तो इस फोर आर स्क्वायर को अपन क्या लिख दें, आर स्क्वायर. तो यहाँ पे ये कितना हो जाएगा, eight pi R square minus ये है फोर पाई आर स्क्वायर. तो इसका डिफरेंस निकाल लो, कितना जाएगा, four pi R square T. तो हम ये आंसर टिक करेंगे थर्ड, क्लियर, ऐसे अपन सॉल्व कर सकते हैं। देखिए अब क्वेश्चन नंबर 27 क्या है, 27 आपको कह रहा है इस तरह से बताए, ये एक तो स्प्रिंग बैलेंस ही है और एक ये है। अब यहाँ पे आपने बॉडी को इसमें डिप कर दिया है तो उसमें डुबो देंगे, तो डुबो देने पे इस पे जो बायोन्सी फोर्स लग गया, इधर लग गया एफ बी, ठीक है, बायोन्सी फोर्स, और उतना ही लिक्विड पे लग गया रिएक्शन फोर्स, ठीक है, एफ रिएक्शन, रिएक्शन फोर्स, ठीक है। तो action is equal to reaction होता है। तो बच्चों यहाँ पे ए वाली जो स्प्रिंग बैलेंस है वो तो थोड़ा लूज फील करेगी, थोड़ा हल्का फील करेगी, तो उसकी रीडिंग तो क्या होगी कम, क्योंकि बायोन्सी फोर्स ऊपर लग रहा है। बट इस बी वाली स्प्रिंग बैलेंस में रिएक्शन फोर्स नीचे आ रहा है, एक्स्ट्रा फोर्स डाउन साइड उसको दबा रहा है, इसको पुश कर रहा है, तो इसलिए बी वाले की रीडिंग इंक्रीज हो जाएगी, ए वाले की डिक्रीज होगी, बी वाले की इंक्रीज हो जाएगी। तो हम देख रहे हैं तुला ए का पाठ्यांक टू के जी से कम होगा एंड बी का फाइव के जी से ज्यादा हो जाएगा, ये आ जाएगा इसका रिजल्ट, ठीक है। चलो अब देखें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, 28 आपसे कह रहा है इसमें हमें अधिकतम उड़ान प्राप्त करनी है, हम चाहते हैं कि बॉल जो है ज्यादा हाइट गेन करे, मतलब इस बॉल पे फोर्स अपवर्ड डायरेक्शन में लगे, तो उसके लिए किस तरह से घुमाते फेंकेंगे। तो बच्चों उसको हम इस सेकंड के अनुसार फेंकते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पे इस पॉइंट पर और इस पॉइंट की इस वेलोसिटी के अकॉर्डिंग अगर इसकी लीनियर वेलोसिटी सोचें तो ये इधर v और ये इधर v है, ठीक है। बट अगर बच्चों यहाँ पे इसकी रोटेशन स्पीड की बात करें, रोटेशन स्पीड की, तो इस पॉइंट पर जो स्पीड है ओमेगा आर, ठीक है, रोटेशन की वजह से इस पे ओमेगा आर इधर आएगा, ठीक है, इस पे ओमेगा आर इधर आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चों जो एयर पार्टिकल है, एयर पार्टिकल और इस पार्टिकल बॉल की अगर अपन रिलेटिव वेलोसिटी की बात करें तो यहाँ पे इस जगह, इस जगह जो रिलेटिव वेलोसिटी है, रिलेटिव वेलोसिटी, ठीक है, तो रिलेटिव वेलोसिटी v1 एंड यहाँ पे रिलेटिव वेलोसिटी v2 की अपन बात करें v2, तो यहाँ पे आप देखें दोनों अपोजिट डायरेक्शन में तो ऐड हो जाएगी, तो रिलेटिव वेलोसिटी क्या होगी बच्चों यहाँ पे v1 is greater than v2, v1 is greater than v2 मिलेगी यहाँ पे, ये दोनों अपोजिट डायरेक्शन में सापेक्ष वेग क्या होगा, जुड़ जाता है। तो यहाँ पे v1 is greater than क्या मिल रहा है आपको v2, तो v1 is greater than v2 है, तो इसलिए बेटा pressure P1 is less than क्या आएगा P2, मतलब प्रेशर ज्यादा कहाँ होगा इस नीचे वाले पॉइंट पर इस जगह। तो यहाँ पे प्रेशर P2 ग्रेटर है, मतलब यहाँ पे प्रेशर P2 है, यहाँ प्रेशर P1 है, तो जो नेट फोर्स लगेगा इधर लगेगा force F, F net, F net हमेशा का लगता है हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ, तो इसलिए इस सेकंड वाली कंडीशन में एक फोर्स अपवर्ड एक्ट होगा, तो ये जो उसको ऊपर की तरफ ले जाने की कोशिश करेगा, इसलिए ज्यादा हाइट गेन करेगा इसमें। ओके, 28 के बाद क्वेश्चन 29, क्वेश्चन 29 में यहाँ ग्राफ पूछा है प्रेशर का डिस्टेंस के साथ। देखिए अब बेटा इस पॉइंट पर अगर वेलोसिटी v1 है, मान लो इधर वेलोसिटी v2 है, तो आप जानते हैं ये नैरो थ्रोट है, ठीक है, सकड़ा गला है यहाँ पे इसका, तो यहाँ पे इस जगह इसकी वेलोसिटी ज्यादा होगी, तो v2 ग्रेटर देन क्या होगा v1, तो बच्चों वेलोसिटी ग्रेटर है तो प्रेशर यहाँ पे कम होगा, p2 लेस देन p1, तो इधर जाएंगे तो प्रेशर क्या होगा कम हो जाएगा, तो ग्राफ आ जाएगा, पहले प्रेशर ज्यादा है फिर बाद में कम हो गया है। ओके चलो अब देखें 29 के बाद 30 question, question number 30, block of wood is floating in water at 0 degree Celsius, temperature of water slowly raise, ठीक है। अब यहाँ पे क्या कह रहा है कि यहाँ पे जो अबो द वाटर लेवल है, मतलब ब्लॉक का जो पानी के बाहर वाला वॉल्यूम है उस पर क्या फर्क पड़ेगा। देखिए अपन जानते हैं फ्लोटिंग वाले कंडीशन में जब भी कोई बॉडी तैर रही होती है तो V in upon V is equal to, आप जानते हैं rho object upon rho water होता है, rho object upon rho water, ठीक है। तो यहाँ पे वी इन, तो यहाँ पे जो वी इन की जो वैल्यू है वी इन प्रोपोर्शनल टू क्या आ रहा है बेटा वन अपॉन रो डब्ल्यू, और अगर वी आउट की बात करेंगे तो उल्टा हो जाएगा, तो प्रोपोर्शनल टू रो डब्ल्यू जाएगा, ठीक है, प्रोपोर्शनल टू रो डब्ल्यू। अब देखिए यहाँ पे क्योंकि इन वाली वैल्यू, वैल्यू अगर इंक्रीज हो रही है तो आउट वाली वैल्यू डिक्रीज होगी, ठीक है। तो क्या मतलब है कि वी इन अगर proportional to one upon rho W है तो V out proportional to rho W. अब देखिए अपन जानते हैं वाटर की डेंसिटी 4 डिग्री सेल्सियस से मैक्सिमम होती है, 4 डिग्री सेल्सियस पे वाटर की डेंसिटी मैक्सिमम होती है। तो 0 डिग्री से आप 10 डिग्री सेल्सियस तक अगर अपन टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ से अगर अपन टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो टेम्परेचर इंक्रीज करने पे तो यहाँ पे पहले 0 से 4 तक आएँगे तो डेंसिटी क्या होगी, इंक्रीज, तो डेंसिटी इंक्रीज होगी। फिर 4 के आगे 10 तक जाएँगे तो डेंसिटी डिक्रीज होगी। तो उसी प्रोपोर्शनल फॉर्म में अपन देख रहे हैं तो we out की जो वैल्यू है ये पहले इंक्रीज होगी उसके बाद डिक्रीज होगी, तो पहले बढ़ेगा फिर घटेगा, ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो अब देखें क्वेश्चन नंबर 31। 31 में आपसे कह रहा है कि टू स्फीयर्स हैं, एक होलो है और एक सॉलिड है, ठीक है। तो क्या मतलब है कि अगर अपन टेम्परेचर राइज करते हैं तो दोनों में जो वॉल्यूम एक्सपेंशन होता है सेम होगा, क्योंकि वॉल्यूम एक्सपेंशन की जो वैल्यू होती है दोनों के आउटर वॉल्यूम पे डिपेंड करती है, दोनों का outer surface area, outer volume दोनों का सेम है, ठीक है। बस अंतर ये कि एक सॉलिड है और दूसरा होलो है, तो दोनों का आउटर वॉल्यूम तो सेम है, तो इसलिए दोनों में एक्सपेंशन भी सेम होगा, दोनों में समान प्रसार होगा, ठीक है। तो दोनों में प्रसार समान होगा, ये आ जाएगा इसका आंसर थर्ड, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 32 अपन देखें। 32 में आपसे कह रहा है कि इस तरह से the volume metal increase by 0.25%, ठीक है। कोई भी मेटल स्फीयर है इसका वॉल्यूम अपन 0.24% इंक्रीज कर रहे हैं और इसका टेम्परेचर, ठीक है, कितना राइज हो रहा है, 40 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो हमें इसका कोएफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन निकालना है। तो देखो आप जानते हैं बेटा delta V upon V, delta V upon V क्या होता है, गामा इंटू डेल्टा टी के इक्वल, ठीक है। गामा इंटू डेल्टा टी होता है, ये अपन जानते हैं gamma into delta T, clear. अब जो डेल्टा वी अपॉन we की वैल्यू कितनी गिवन है, zero point delta V upon V into hundred percent, zero point twenty four given है आपको। तो डेल्टा वी अपॉन we निकालेंगे तो twenty four into ten power minus four बनेगा। क्यों? क्योंकि बच्चों ये जो वैल्यू है ये वैल्यू किसकी दे रखी है, ये वैल्यू आपको गिवन है delta V upon V into hundred, इसकी वैल्यू गिवन है आपको, ये ये वैल्यू गिवन है। तो यहाँ से डेल्टा वी अपॉन we निकालेंगे ना तो twenty four into ten power minus four आ जाएगा। अब गामा is equal to अपन जानते हैं 3 टाइम्स ऑफ अल्फा होता है, 3 times of alpha, delta T upon कितना दे रखा है 40, ठीक है। तो यहाँ से सॉल्व कर लो तो अल्फा की वैल्यू बन जाती है यहाँ से 2 इंटू टेन पावर माइनस फाइव, ये आ जाएगा इसका रिजल्ट, ठीक है। चलो अब देखें क्वेश्चन नंबर 33। 33 आपसे कह रहा है कि एक यूनिफॉर्म मेटेलिक रॉड है, अपनी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर के अबाउट एंगुलर वेलोसिटी से रोटेट हो रही है कांस्टेंट स्पीड से। अब अगर उसको इसकी हीटिंग स्टार्ट कर दें तो हीटिंग स्टार्ट कर रहे हैं अपन बेटा, बाहर से हम कोई टॉर्क नहीं लगा रहे, तो उसका एंगुलर मोमेंटम क्या रहेगा, कांस्टेंट, ठीक है। तो J is equal to I omega is equal to क्या रहेगा बेटा, कांस्टेंट, ये चीज फिक्स रहेगी। अब यहाँ पे अगर टेम्परेचर इंक्रीज करोगे आप तो टेम्परेचर इंक्रीज करने पर यहाँ पे क्या होगा, आई की वैल्यू इंक्रीज होगी, क्योंकि टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है तो लेंथ इंक्रीज होगी, ठीक है, लेंथ इंक्रीज करेगी तो लेंथ इंक्रीज करने पे इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया इंक्रीज हो जाएगा, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया इंक्रीज हो जाएगा तो ओमेगा क्या होगा, डिक्रीज, क्योंकि दोनों का मल्टीप्लाई कांस्टेंट है, अगर एक इंक्रीज हो रहा है तो दूसरे को डिक्रीज होना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसकी चाल घट जाएगी, सेकंड आंसर आ जाएगा, क्लियर। चलो अब आगे देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 34। 34 में आपसे कह रहा है कि टेम्परेचर का इंक्रीज करते हैं तो उस केस में d माइनस एक्स पे क्या फर्क पड़ेगा। तो जो हमेशा याद रखें आप, जब भी अपन कोई भी ऑब्जेक्ट गिवन है, टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो उसकी एवरी डायमेंशन यहाँ पे इंक्रीज होती है, एवरी डायमेंशन d भी यहाँ पे इंक्रीज होगा, x भी इंक्रीज होगा, इवन d माइनस एक्स भी इंक्रीज होगा, मतलब d माइनस एक्स की वैल्यू भी इंक्रीज होगी। तो हर चीज इंक्रीज करती है, हर एवरी डायमेंशन इंक्रीज करती है, ओके। तो इसका क्या आ जाएगा answer, d minus x will increase. 35 देखिए क्वेश्चन, देखिए 35 आपसे कह रहा है कि आइडियल गैस एक्सपेंड सच है, मतलब एक गैस है इस इक्वेशन को फॉलो कर रही है, ठीक है, P T square is equal to constant, ठीक है, इसका हमें कोएफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम एक्सपेंशन निकालना है। तो इस इक्वेशन को पहले V and T की फॉर्म में लेके आए, कैसे, जो गैस इक्वेशन होती है PV is equal to mu R T, तो P is equal to mu R T upon V, T square is equal to constant, ये अपन ने देख लिया। अब बेटा यहाँ पे देखो इस V को उधर ले आओ तो V प्रोपोर्शनल टू क्या हो गया, T cube, V is proportional to T cube, ये आएगा रिजल्ट। तो यहाँ से डेल्टा V अपॉन V करेंगे, delta V upon V is equal to 3 delta T upon T, ये लिखेंगे, ठीक है, 3 डेल्टा T अपॉन T। अब यहाँ पे हमने देखो डेल्टा V अपॉन V को आप रिप्लेस कर दें किससे, डेल्टा V अपॉन V को रिप्लेस कर रहे हैं गामा डेल्टा T से, गामा डेल्टा T से रिप्लेस कर दिया मैंने, ठीक है। तो यहाँ से डेल्टा T कट जाएगा, डेल्टा T यहाँ पे हम कैंसिल कर देंगे, डेल्टा T कट गया तो गामा इज इक्वल टू कितना आया, 3 अपॉन टी, ये इसका आंसर आ जाएगा gamma is equal to 3 upon T, clear. तो ये आ गया थर्ड आंसर। चलो अब देखें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 36। 36 में आपसे कह रहा है कि यहाँ पे A two upon A one ratio आपको फाइंड करना है, ठीक है, इंटेंसिटी वर्सेस वेवलेंथ गिवन है। तो बेटा देखो आप जानते हैं ए एरिया जो होता है वो इसका जो एरिया है वो किसको शो करता है, इमिसिव पावर को, ठीक है, area proportional to emissive power and emissive power proportional to होती है टेम्परेचर पावर 4 के, टेम्परेचर पावर 4। तो बेटा A two upon A one आपको निकालना है, तो टेम्परेचर ये T2 जो है ये कितना है 327 डिग्री सेल्सियस, इसको केल्विन में चेंज करेंगे 600। फिर बच्चों नीचे 27 डिग्री सेल्सियस, इसको केल्विन में चेंज करेंगे 300, पावर 4 कर दो तो ये 2 टाइम्स कट जाएगा, ये 2 टाइम्स, तो 2 पावर 4 की वैल्यू क्या जाएगी 16, तो 16 ये आ जाएगा इसका आंसर 4, 16 रेशो 1, ठीक है, ऐसे अपन सॉल्व कर सकते हैं। चलो आगे देखें क्वेश्चन नंबर 37।
37 में आपसे कह रहा है body cools from 80 to 74 in 3 minute. बेटा यहाँ पे न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग का अपन को यूज करना है। देखिए न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग में हम क्या अप्लाई करते हैं formula, T1 minus T2 upon time is equal to C bracket में T average minus T naught. तो वही अपन यहाँ पे यूज करने जा रहे हैं फॉर्मूला। तो देखिए पहले इसका डिफरेंस निकालें, T1 minus T2 कितना आएगा, 80 में से 74 माइनस करो कितना आएगा 6 अपॉन टाइम, टाइम कितना रखा है 3 minute is equal to constant C into T average. इसका एवरेज टेम्परेचर निकालोगे तो एवरेज टेम्परेचर कितना बनेगा 77, फिर minus T naught, T naught means temperature of surrounding, clear. फिर अगली इंफॉर्मेशन कह रहा है 74 से 68 तक का है 4 मिनट में, तो 74 में से 68 माइनस करोगे ये भी कितना बनेगा 6, ठीक है। 74 में 68 माइनस का 6 बन रहा है, टाइम कितना है 4 मिनट, ठीक है, is equal to सी। इसका एवरेज निकालेंगे कितना आएगा एवरेज, ये हो जाएगा इसका एवरेज 71, एवरेज इसका जाएगा 71 आ जाएगा, क्लियर। 71 माइनस टी नॉट, ये दो इक्वेशन हो गई। अब इन दोनों को डिवाइड कर देंगे तो डिवाइड करके देखेंगे 6 कट जाएगा, सी कट जाएगा, तो उसको सॉल्व करके टी नॉट निकाल लो तो टी नॉट की वैल्यू आ जाएगी 53 डिग्री सेल्सियस। तो यहाँ से ये इसका फोर्थ आंसर आएगा 53 डिग्री सेल्सियस, ऐसे सॉल्व कर सकते हैं अपन, ठीक है। चलो क्वेश्चन है कि 38, 38 क्वेश्चन में आपसे कह रहा है sphere of temperature 300 600 kelvin place in environment temperature 200 kelvin, ठीक है, सराउंडिंग टेम्परेचर 200 गिवन है और कह रहा है बच्चों इसकी रेट ऑफ कूलिंग एच है। अब टेम्परेचर को हमने 400 कर दिया है तो कूलिंग रेट क्या हो जाएगी ये निकालना है। तो जो कूलिंग रेट जो होती है एच के लिए या आर टी के लिए rate of cooling is equal to is proportional to क्या होती है temperature power 4 minus surrounding temperature power 4, ठीक है, इसका हमें यूज करना है। तो यहाँ से देखिए इसमें एच डैश अपॉन एच करेंगे तो यहाँ पे पहले टी डैश रख दें, टी डैश कितना कर दिया अपन यहाँ पे 400, तो यहाँ पे 400 पावर 4, सराउंडिंग 200 है पावर 4, अपॉन में इनिशियल में बॉडी टेम्परेचर 600 है पावर 4, फिर माइनस 200 पावर 4, ठीक है। सब बच्चों आप 200 पावर 4 से कॉमन लेके कैंसिल कर दो तो यहाँ से इस जगह ये बचेगा 2 पावर 4, यहाँ बचेगा माइनस वन, यहाँ बचेगा 3 पावर 4, फिर बचेगा माइनस वन, तो यहाँ से 16 माइनस वन, 16 माइनस वन, ये 81 माइनस वन तो हो गया ऊपर 15, नीचे हो गया 80, ठीक है। तो यहाँ से 5 से डिवाइड कर दें, 5 3 जा 15, ठीक है, और यहाँ 16, 5 16 जा 80, तो 3 बाई 16 एच, तो 3 बाई 16 एच कौन सा आ गया फर्स्ट आंसर, ठीक है। ऐसे अपन सॉल्व कर लेंगे। चलो अब देखें क्वेश्चन नंबर 39।
39 आपसे कह रहा है four identical rods of same substance are joined together to form a square, मतलब इस तरह से एक स्क्वायर फॉर्मेशन हो रहा है। यहाँ पे दोनों एंड्स के बीच में आपको temperature difference 100 degree Celsius given है, मतलब यहाँ पे मान लो 0 डिग्री सेल्सियस है तो यहाँ पे कितना है 100 डिग्री सेल्सियस, मतलब इन दोनों में टेम्परेचर डिफरेंस कितना है 100 डिग्री सेल्सियस। आपसे कह रहा है कि इन दोनों के बीच में टेम्परेचर डिफरेंस क्या होगा ये हमें निकालना है, ठीक है। अब बेटा यहाँ पे देखो सिमेट्रिसिटी देखें तो 0 और ये 100 है, तो यहाँ पे टेम्परेचर कितना मिलेगा आपको 50 डिग्री सेल्सियस। ऐसे ही सिमेट्रिसिटी से ये मिड पॉइंट का टेम्परेचर कितना जाएगा 50 डिग्री सेल्सियस। अब दोनों टेम्परेचर बिल्कुल सेम है, देखिए ये भी 50 ये भी 50 है, तो दोनों में टेम्परेचर डिफरेंस कितना हो गया 0, ठीक है। तो delta T is equal to क्या जाएगा 0 हो जाएगा, क्योंकि दोनों सेम है, ये 50 50, तो ये आ जाएगा रिजल्ट। क्लियर। चलो अब देखें क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन 40 में आपसे कह रहा है कि टेम्परेचर ऑफ हॉट बॉडी, ठीक है, temperature of hot black body is raised by 5%, heat energy radiation would be increase by, तो जो हीट रेडिएशन प्रोपोर्शनल टू क्या होता है टेम्परेचर पावर 4, जो स्टीफन्स लॉ है वहां से अपन देखते हैं Q proportional to T power 4, तो टेम्परेचर आपने 5% इंक्रीज कर दिया है तो हीट यहाँ पे एनर्जी पे क्या फर्क पड़ेगा ये बताना है। देखिए Q डैश अपॉन Q करेंगे तो is equal to T dash upon T power 4। अब यहाँ पे इनिशियल वैल्यू 100 मानकर सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलो इनिशियल वैल्यू 100 ले ली मैंने, Q को भी 100 ले लिया, T को भी 100 ले लिया, दोनों को मैंने 100 100 ले लिया, तो T डैश कितना हो जाएगा, कितना इंक्रीज कर दिया अपन ने 5%, मतलब 105 हो जाएगा, ठीक है। अब बेटा यहाँ पे इसमें देखिए इसको आप 5 से कैंसिल करें तो 5 से कैंसिल करोगे इसको तो ये 20 टाइम्स, ये हो जाएगा 21 टाइम्स, तो 21 अपॉन 10 पावर 4। तो यहाँ से इसको निकालोगे सॉल्व करके तो ये जो वैल्यू आएगी ये 121.5 लगभग ही आएगी, 121.5, ठीक है, सॉल्व करने पे। तो आप देखिए पहले अपन ने 100 ली थी वैल्यू, अब कितनी आ गई है 121.5, तो यहाँ से कितना इंक्रीज हो गया 100 की तुलना में 21.5% यहाँ पे इंक्रीज हो गया है 21.5%। तो इसका क्या आ जाएगा आंसर, ये आ जाएगा फोर्थ 21.5%, ठीक है, क्लियर। चलो अब देखें क्वेश्चन नंबर 41। 41 में आपसे कह रहा है कि दो स्लैब हैं, इनको अपन ने कनेक्ट कर रखा है इस तरह से, इनका हमें रिजल्टेंट कंडक्टिविटी हमें चाहिए। तो यहाँ पे देखो एक की कंडक्टिविटी के, एक की क्या है 2K है, तो के नेट, तो बच्चों इस तरह से हम यहाँ पे के नेट फाइंड करते हैं तो क्या होता है उसका formula two K one K two upon K one plus K two, बस इसका यूज कर लो। तो यहाँ पे टू के टू के दोनों का सम करेंगे तो थ्री के हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा फोर बाई थ्री, तो फोर बाई थ्री वाला ऑप्शन कौन सा, ये थर्ड, ये आ जाएगा इसका आंसर। क्लियर। चलो अब देखें क्वेश्चन नंबर 42। 42 में आपसे कह रहा है कि black body radiates power P and maximum energy is radiated by wavelength lambda naught. ठीक है, the temperature of black body is now change such that radiates maximum energy around the wavelength 3 lambda naught by 4, power radiated by its हमें निकालनी है। तो जो power is proportional to radiate power Stefan's law के अकॉर्डिंग देखते हैं, ये क्या होती है टेम्परेचर पावर 4 के, एंड बच्चों वीन्स लॉ के अकॉर्डिंग आप देखते हैं तो temperature proportional to 1 upon lambda M ये होता है। ठीक है, तो यहाँ से लैम्डा एम हमने कितनी कर दी है, थ्री बाई फोर टाइम्स कर दी है। ठीक है, क्योंकि पहले लैम्डा नोट थी, अब कितनी होगी थ्री लैम्डा बाई फोर हो गई है। तो यहाँ से ये लैम्डा को थ्री बाई फोर टाइम्स कर दिया है तो फोर बाई थ्री हो जाएगा ये, four by three power four times. ठीक है, फोर बाई थ्री पावर फोर, तो यहाँ पे फोर पावर फोर करेंगे टू फिफ्टी सिक्स आएगा, थ्री पावर फोर करेंगे एटी वन, तो आंसर क्या हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा first two fifty six upon eighty one P. Clear, ऐसे कर लेंगे सॉल्व। आगे समय में चलो अब आगे देखें क्वेश्चन नंबर 43। 43 अपन देखें यहाँ पे इसके अंदर क्या जाएगा, 43 की वैल्यू पढ़ो। क्वेश्चन अगर है, एक रॉड है, इसकी लेंथ 50 सेंटीमीटर है, इसके एंड्स का टेम्परेचर 25 एंड 125 है। क्या पूछा है, टेम्परेचर ग्रेडियंट। टेम्परेचर जो ग्रेडियंट है ये किसे बोलते हैं, डेल्टा टी अपॉन एल को। Delta T upon L means total change in temperature, या कहते हैं total temperature difference upon total length. तो डेल्टा टी ये 100 हो जाएगा, 125 में से 25 माइनस करो, 100 डिग्री सेल्सियस एंड लेंथ कितनी है 50 सेंटीमीटर, तो यहाँ हो जाएगा 2 डिग्री सेल्सियस पर सेंटीमीटर, ये हो जाएगा 2 डिग्री सेल्सियस पर सेंटीमीटर। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर 44। 44 में आपसे कह रहा है बच्चों हमें इस दोनों मटेरियल से हैं, बट यहाँ पे ए टू ए और यहाँ पे ए है, हमें इस जंक्शन का टेम्परेचर निकालना है, सी पॉइंट का टेम्परेचर फाइंड करना है। ठीक है, तो इसके लिए हम देखते हैं बच्चों इसमें और इसमें दोनों में जो थर्मल करंट है वो सेम होगी, क्योंकि दोनों क्या बना रहे हैं आपस में सीरीज कॉम्बिनेशन। सीरीज कॉम्बिनेशन में थर्मल करंट सेम करेंगे, मतलब I one is equal to क्या करना है आई टू। अब I is equal to क्या होता है K A delta T upon L, तो के ए, ए कितना है इसका two A, delta T, delta T मतलब करेंगे तो C minus hundred, C minus hundred upon length कितनी है इसकी 1। ठीक है, is equal to second वाले के लिए अप्लाई कर दें, सेकंड वाले के लिए के ए कितना है इसका ए, डेल्टा टी करेंगे तो सेवेंटी माइनस सी माइनस सेवेंटी करना पड़ेगा। ठीक है, रुको एक बार बच्चों यहाँ पे देखो, ये मैंने सी माइनस हंड्रेड किया ना, इसको क्या कर लेना हंड्रेड माइनस सी करना, क्योंकि ग्रेटर माइनस लेस लेस कर देना, ये क्या हंड्रेड माइनस सी है, हंड्रेड माइनस सी। फिर के ए डेल्टा टी तो सी माइनस सेवेंटी करेंगे, सी माइनस सेवेंटी क्योंकि ग्रेटर कौन है सी है, ग्रेटर टेम्परेचर सी है, तो सी माइनस सेवेंटी, ठीक है, अपॉन यहाँ पे लेंथ 1।
तो यहाँ से हम सॉल्व कर लेंगे आराम से, के कट जाएगा, ए कट जाएगा, यहाँ बचेगा टू इंटू हंड्रेड मतलब टू हंड्रेड, क्योंकि हंड्रेड पहले है, minus two C is equal to यहाँ कितना है सी माइनस सेवेंटी, ठीक है। तो two into hundred means two hundred, फिर minus two C is equal to C minus seventy. तो यहाँ से इसको उधर ले आओ, इसको ले आएंगे two seventy is equal to कितना हो गया थ्री सी, तो सी इज इक्वल टू कितना आ जाएगा नाइनटी, तो आ जाएगा थर्ड नाइनटी डिग्री सेल्सियस। ओके, चलो आगे देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 45। 45 में आपसे कह रहा है amount of heat incident upon a body is x calorie, मतलब एक बॉडी पे हीट फॉल हो रही है एक्स, ठीक है, जिसमें से वाई कैलोरी उसने एब्जॉर्ब कर ली है, तो कोएफिशिएंट ऑफ एब्जॉर्प्शन निकालना है। तो कोएफिशिएंट ऑफ एब्जॉर्प्शन क्या होता है, absorb heat upon total heat. तो एब्जॉर्ब हीट कितनी है यहाँ पे वाई, टोटल कमिंग हीट कितनी है एक्स, ठीक है, तो क्या जाएगा रिजल्ट वाई अपॉन एक्स, तो वाई अपॉन एक्स मतलब ये, ठीक है। तो इस तरह अपन ने क्वेश्चन सॉल्व किए 45 क्वेश्चंस, क्लियर। चलो उम्मीद करता हूं आपको पेपर अच्छा रहा होगा, ठीक है। फिर भी जो छोटी मोटी मिस्टेक्स हैं उनको आगे आप इंप्रूव करिए। ओके, फिर मिलते हैं आगे। Okay, good bye.